VT bulletin sponsored by Uttam Singh Academy Rewa. नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया हाजिर हैं आज की bulletin की खबरों के साथ। पहली खबर पर नजर डालते हैं। रीवा जिले के गोविंदगढ़ पुलिस ने गड्डी मोड़ के पास करोड़ों रुपए का गांजा जब्त किया है। जानकारी के मुताबिक ओडिशा से छत्तीसगढ़ के रास्ते एमपी के रीवा लाया जा रहा सात क्विंटल गांजा जब्त कर लिया गया है। पुलिस के हाथ लगे गांजा की कीमत करीब एक करोड़ रुपए से ज्यादा की बताई जा रही है। अवैध कारोबार से जुड़े तीन बदमाशों के खिलाफ गोविंदगढ़ थाने में एनडीपीएस एक्ट का मामला दर्ज कर लिया गया है, जबकि तीन तस्कर फरार हैं। जानकारी के मुताबिक जिनकी गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं, अभी फिलहाल नशे के कारोबार में उपयोग की जा रही एक बोलेरो व ट्रक को जब्त कर लिया गया है। कार्टून से लोड ट्रक में करीब सात क्विंटल गांजा छिपाकर रीवा लाया जा रहा था। दावा किया गया है कि गांजा की मात्रा ज्यादा है, जो करोड़ों रुपए का है। ऐसे में तुरंत एसपी नवनीत भसीन को पूरे मामले से अवगत कराया गया, जिसके बाद उन्होंने तुरंत ही कार्रवाई के निर्देश दिए। रीवा शहर के बोदाबाग की महिलाएं आज Madhya Pradesh में शराब नीति का विरोध करने उतरी। कांग्रेस नेत्री कविता पांडे के साथ बोदाबाग की महिलाएं पूर्व पार्षद गीता वाल्मीकि चतुर्वेदी के नेतृत्व में क्षेत्र की महिलाएं और बेटियां शराब नीति का डंके की चोट पर विरोध कर रही हैं। सस्ती दारू महंगा तेल, इस नारे के साथ महिलाओं और बेटियों ने विरोध किया। इस दौरान कांग्रेस नेत्री कविता पांडे ने कहा कि बेरोजगार युवाओं को शराबी बनाने की योजना गली गली मोहल्ले मोहल्ले शराब की दुकान शिवराज सरकार खोल रही है। शराब सस्ती उपलब्ध कर कर तेल महंगा किया जा रहा है, जिसका विरोध Madhya Pradesh की महिलाएं करेंगी।
शिवराज सिंह जी, आपकी शराब पॉलिसी की Madhya Pradesh की महिलाएं निंदा करती हैं। आप कह रहे थे कि यदि Madhya Pradesh में शराब बिके तो महिलाएं लाठी लेकर निकलें और शराब का विरोध करें। आज रीवा जिले के बोदाबाग की महिलाएं लाठी लेकर सड़क में उतरी हैं कि यदि आपने शराब नीति का को परिवर्तन नहीं किया तो एक भी शराब की दुकान पूरे Madhya Pradesh में हम खुलने नहीं देंगे। आप घर घर बार और शराब की दुकान खोलना चाहते हैं ताकि हमारे Madhya Pradesh के युवा शराबी बन जाएं और आपसे रोजगार न मांगे। Madhya Pradesh के युवाओं को रोजगार चाहिए, शराब नहीं। सा तेल दारू आपने दुकानों में सस्ती कर दी, उसके रेट कम कर दिए और सरसों का तेल जो हमारी बेटियां सब्जी बनाती हैं, हमारी महिलाएं की रसोई उससे बनती है, उसको आपने दो सौ रुपये लीटर कर दिया। तो सस्ती दारू और महंगा तेल का खेल Madhya Pradesh की महिलाएं जान चुकी हैं और Madhya Pradesh के कोने-कोने में इसी तरीके की हजारों महिलाएं खड़े होकर आपका विरोध करेंगी, पूरी ताकत से करेंगी। और आप यदि शराब की दुकान खोलेंगे तो हम लाठी लेकर पहुंचेंगे आपका विरोध करने, ये बात आप याद रखना। आप एक तरफ भांजियों के मामा बनते हैं, बहनों के बोलते हैं कि मैं भाई हूँ। आज Madhya Pradesh को आप शराब में डुबोना चाहते हैं। Madhya Pradesh की महिलाएं ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहती हैं।
लाठी लेकर खड़े होंगे। आपकी शराब नीति का पुरजोर विरोध करती हैं रीवा जिले के बोदाबाग की महिलाएं। बोदाबाग की महिलाओं का यह संकल्प है कि हम किसी भी कीमत पर शराब की दुकान खुलने नहीं देंगे। जय हिंद, जय भारत।
रीवा जिले के जवा तहसील के जवा थाना अंतर्गत मनोहर तालाब के शिव मंदिर के पुजारी की हत्या का मामला सामने आया है। बता दें कि रात करीब एक बजे के आसपास अज्ञात हत्यारों ने मंदिर के पुजारी त्रिभुवन प्रसाद केवट की कुल्हाड़ी मारकर और अन्य धारदार हथियारों से वार कर हत्या कर दी। जवा पुलिस को घटना की सूचना दी गई, जहां पर पहुंचकर पुलिस ने पंचनामा कर पूरे मामले की जांच की है। जानकारी के मुताबिक पुजारी का किसी तरह का कोई विवाद नहीं था, लेकिन पास में रखी पेटी का ताला टूटा देख यह आशंका जताई जा रही है कि हत्यारे चोरी की मंशा से पहुंचे थे और इसी दौरान पुजारी की हत्या कर दी। पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह राहुल ने मुरैना में परिवहन विभाग की बेशकीमती व्यावसायिक जमीन भाजपा से जुड़े हुए लोगों की फर्म शांति सॉल्वेक्स प्राइवेट लिमिटेड को कलेक्टर दर से कम कीमत में देकर शासन को 35 करोड़ रुपए का चूना लगाने का आरोप लगाया है। उन्होंने इसकी जांच कर टेंडर निरस्त करने और घपले में शामिल अधिकारियों के विरुद्ध प्रकरण कायम करने की मांग मुख्यमंत्री से की है। अजय सिंह राहुल ने आरोप लगाया है कि मुरैना के वार्ड नंबर तेरह में स्थित सड़क परिवहन निगम की नौ वर्ग फीट से अधिक जमीन व्यावसायिक इलाके में है। कलेक्टर दर पर इसकी कीमत लगभग 101 करोड़ रुपए है, लेकिन परिवहन निगम और लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग के अधिकारियों ने कूट रचना कर इस जमीन की बिक्री के लिए केवल पैंसठ करोड़ सत्ताईस लाख रुपए की निविदा का विज्ञापन जारी किया। फिर षड्यंत्र पूर्वक शांति सॉल्वेक्स प्राइवेट लिमिटेड के पक्ष में निविदा खोल दी। इससे शासन को 35 करोड़ रुपए की सीधी आर्थिक हानि पहुंची है। उन्होंने आरोप लगाया कि इतना बड़ा घपला ऊपरी इशारे के बिना संभव नहीं है। जाहिर है अधिकारियों को यह सब करने के लिए उच्च स्तर से दबाव डाला गया है। उन्होंने शिवराज सिंह चौहान से व्यक्तिगत रुचि लेकर प्रकरण की जांच करने की मांग की है ताकि मामला साफ हो सके। बात करते हैं bulletin की आखिरी खबर की। जिला प्रशासन, जनसंपर्क व संस्कृति विभाग की ओर से मानस भवन सीधी में गणतंत्र दिवस की संध्या पर लोकतंत्र का लोक उत्सव भारत पर्व कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में स्थानीय लोक कलाकारों द्वारा एक से बढ़कर एक बहुआयामी व राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत रंगारंग प्रस्तुति दी गई। नन्हे मुन्ने प्रतिभागियों द्वारा की गई प्रस्तुतियों ने उपस्थित दर्शकों को भाव विभोर कर दिया। जनसंपर्क विभाग के द्वारा कार्यक्रम स्थल पर चारों तरफ विकास योजनाओं की तथा प्रदेश के रणबांकुरों की छायाचित्रों की प्रदर्शनी लगाई गई थी, जो दर्शकों के बीच आकर्षण का केंद्र रही। इसके साथ ही कोचिला एवं बकवा ग्राम के लोक कलाकारों द्वारा कर्मा नृत्य की प्रस्तुति दी गई। विंध्य की तमाम खबरों के साथ कल फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए विन्ध्या टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।